IMD की साइंटिस सोमा सेन रोजी हमारे साथ बात करने के लिए मुझूद हैं मैं जिस तरह से दिल्ली में लगातार हीट वेव दिखा जा रहा है तापमान 47-49 डिगरी तक पहुच रहा है क्या इसको लेकर अपडेट है क्या तापमान और भी बढ़ेगा या इसमें कुछ गिरा संभावना है Northwest India में तो इसके चलते हमने रेड अलर्ट दो से तीन दिन तक पूरा Northwest India याने की राजस्थान पंजाब पंजाब हर्याना वेस्ट उतर प्रदेशन सभी राज़्यों में हमने रेड अलर्ट जारी किये हैं और आगे हम और इंच या येलो अलर्ट के तरफ धूप हो जाती है शाम के चार पांच बेजे तक रहती है और इसके सासा जो लू के थपेड़े उनका भी सामना करना पड़ता है तो क्या ये जो है इसे कुछ दिनों में राहत मिलेगी देखिए जैसे मैंने बताए दो से तीन दिन तक बहुत जादा राहत का उम्मीद नही है क्योंकि परश्रिम विक्षोब निकलते जा रहे हैं और जिसके चलते एक स्ट्रॉंग एंटि साइक्लोनिक फ्लो है और ये विंद भी आरे है आपकी पाकिस्तान के उपर से जो की वहां पर टेमपरेश अभी पचास डिग्री के सलसेश के आसपास है पाकिस्तान के साथ स हीट वेव का जो हॉट टेमपरेश जो है पूरा नौर्ट विस्ट इंडिया में एडवेक्ट हो रही है मैं लोग सावधानी क्या बरते हैं क्या सुझाओ है आपका अगर आपको जैसे इस समय दिन में दिन के समय कम से कम निकले तो अच्छा है क्योंकि डिहाइड्रेशन ब जरूरी बात यह है याद रखने का है कि यह सर्फ टेमपरेश नहीं है साथ में जो स्ट्रॉंग लू विंड्स बहते हैं 47-48 डिग्री सेस्ट का यह टेमपरेशर का जो विंड्स है यह भी आपका शरीर को पूरा सुखा देता है जिसके चलते बोडी बहुत जल्दी वीकिन कर जाता है शुक्रिया बात करने के लिए क्याम परसान अनल कुमार के साथ दिवायं करती हो और यह विपी नियूस दिल्ली